कर दो कि अधा फटा फट से ट्राइ करते हैं इस कॉश्चन को चलिए कर दो चलिए देखते हैं कहता है Mr. X on our residential house which purchased by him 1998 2 lakh रुपे का एक घर खरीदा 2 lakh का the FMV दे रखा है fair market value the house 20 lakh का the house is sold by him घर को बेचा गया 2021 में और आपका consideration ये 74 lakh 5000 का the brokerage other expenses transfer 20,000 पिछले कोश्चन में परसंटेज था यहाँ पर कोश्चन में ये दे दिया the dues date of the furnishing return 31 ठीक है सर ये पहले से पता होता है कि जिस साल हमें income tax return फाइल करना होता है वो हमेशा end days होता है जो कि given था कहता है he purchased a new residential house 2022 तो सर पहले ही खरीद रिया दो साल का वक्त मिलता है लेकिन पहले ही खरीद लिया कितने का खरीदा तो exemption मिलेगा and invest 5 lakh रुपे in capital gain account सर 5 lakh रुपे capital gain account में भी डाला है इसने कहता है scheme में कब डाला इसने 39 साथ को और एक लाख रुपे फिर से डाला एक आठ को head purchase some jewelry इसने एक जोलरी खरीदा इन 2001 और 2 धाई लाग का एक मार्च को he sold इसने बेच दिया यानि सवाल सर दो जगे घूम गया ये एक property के उपर आ गया एक jewelry के उपर आ गया ठीक है न सर compute the capital gain और capital gain आपको निकाल के देना है चलिए एक एक करके सवाल करते हैं पहले मैं property की बात कर लेता हूँ पहले मैं property की बात कर लेता हूँ सर सेल कंसिडरेशन सर सेल कितने का किया इसने सेल किया इसने 74 less selling expense minus करके आ गया NAC माइनस अब ध्यान से पढ़िएगा सवाल को कहते है दा ब्रोकरेज भी पेड कर दिया इसने दा ड्यू रिटन फाइलिंग तो दे दिया ही पर्चेस अन्यू रेजिदेंशल हाउस एक नया रेजिदेंशल हाउस इसने खरीद लिया पांच लाग का यानि मैं लिखता जाता हूँ सर 14-5-2022 के अंदर इसने घर खरीदा तेट इस 5 लाग का ही इन्वेस्ट 5 लाग इसने इन्वेस्ट भी किया है सर सर इन्वेस्ट किया है कितने का 5 लाग का जो की विफॉर रिटन है return file करने से पहले तो ये भी exemption मिलेगा ये भी exemption मिलेगा आगे कहता है ये एक लाख रुपए on एक एक 2022 को एक और इंवेस्मेंट किया इसने वो किया इसने एक लाख का वो एक आठ दो हजार 22 यानि जो इनवेस्मेंट टोटल गेंट डिपोजिट में किया इसने टोटल 6 लाख किया जिसमें से एक पांच लाख रुपए वाला हिस्सा return file करने से पहले है और एक लाख return file करने के बाद तो जो return file करने के बाद है उसका तो exemption नहीं मिल सकता सर आगे कहता है के he had purchased some jewelry 2002 और एक में तो सर यहां से सवाल ना बिलकुल different हो जाता है सर कभी jewelry खरीदा था और March में उसने बेचा है 2022 में और एक March 2022 में he sold the jewelry इतने रुपए का बेच दिया इसने ठीक है सर compute the capital gain for the assessment year जो भी दे रखा है relevant cost तो cost of acquisition के लिए सर लिया जाएगा 20 लाख और divided by 100 into में 317 सर improvement लगा ही नहीं तो करिए बताइए क्या आता है 40,000 63,40,000 यह आजाएगा LTCG सर मैं बड़ा short में लिखना हूँ आपने ने लिखना है आपने पूरा लिखना है long term capital gain 10,40,000 सर section 54 के अंदर exemption मिलेगा सर एक तो घर खरीदा वो तो पूरा मिल जाएगा सर इसमें कोई दो राई नहीं है दूसरा 54 में किसका investment जो किया है लेकिन सर 54 तभी active रहेगा मान लो इसने पैसे तो जमा कर दियो उसमें 5,000,000 अगले साल उसने निकाल के जुलरी खरीद लिया हो तो तो exemption अगले साल क्या हो जाएगा वीव अफ हो जाएगा तो सर 5,000,000 यह भी मिल जाएगा इस बातों को note के form में आपको question paper में लिखना है मैं मानता हूँ आपको पता है सर इसका नहीं मिलेगा आपने सवाल भी करती आंसर बिल्कुल ठीक है लेकिन examiner को कैसे पता चलेगा तो आपको लिखना पड़ेगा कि ये वाला investment सबसे पहले तो 54 का आपको देना पड़ेगा note फिर ये investment बिफोर written file से किया है तो exemption available है और ये written file के बाद किया है तो इसलिए exemption available पूरी बाते बताना होगा तो taxable capital gain इसका यह आ गया अब आगे बात कहता है सर इसने जोलरी खरीदा जोलरी कब खरीदा सर इसने खरीदा था 2000 एक और दो के अंदर कितने का खरीदा था सर धाई लाग का तो मैं इधर सीधा सीधा निकाली देता हूँ सर सेल जोलरी की बात करते हैं सेल तो सर कितने का इसने सबसे पहले बेचा जो है इसने यहाँ कोई selling expense है नि minus COI sorry COA धाई लाग सर कब का लगेगा indexation कौन से time का लगेगा indexation कब खरीदा था एक और एक और दो का दे रखा है 100 और वैसे भी हमें पता ही है किसका क्या होता है और बेचा कब है 22 में 21-22 तो 317 ही है बताईए साड़े साथ लाग कुछ आएगा न 7-9 बताईए 1-8 सर सवाल में question में कहता है compute capital gain 9-0 भी है तो बहुत ज़्यादा loss आ रहा है कहता है compute capital gain तो अब यहां तक पहले बताईए आपको clear है एक जगह आपका gain आ रहा है एक जगह आपका loss आ रहा है ध्यान देना यह क्या है capital तो आपसे अगर capital gain का सवाल पूछा जा रहा है तो आप net करके बताईए यहां पे मैंने बाकी यह ना इसी format के नीचे हो सकता था जैसे कि मैंने 10 year में solution किया हुआ है इसी format के नीचे हो सकता था बट मैंने क्या करा है थोड़ा अलग कर दिया अब एक निकालेंगे आप total capital gain तो जो house से है वो profit है आपका और minus कर देंगे less loss sir loss 184 अभी भी loss बच जाएगा कितने का 1 sir ये loss अब देखिए इसका answer कैसे लिखेंगे एक इसके note बने 54 section का एक investment का note बना एक ये loss अब जब ये वाला point आएगा यहाँ पे और loss का point बनेगा कि ये वाला loss 139,490 रुपीज का जो आया है ये next year में set up होगा set up का मतलब अगर अगले साल हमने फिर से profit कमाया तो उस profit को हम reduce कर देंगा suppose कर अगले साल आपने 2 lakh का capital गिन किया है तो ये 1,49,490 रुपे उसमें से minus कर दिये जाएंगे और balance पे आप text दोगे ये note में डालना है कि balance will be carry forward for next year के लिए आपको carry forward करना है तो ये सारे note लिखोगे न तब जाके आप उमीद करना कि आपके पूरे marks मिलेगे बच्चे क्या करते हैं गलती exam के अंदर मैंने कई बार देखा है वो फटा-फट question करेंगा रहे answer match बल्कुल ठीक है और इतना answer करके सिर्फ ये 2 point करके सोचते हैं हमारे full marks मिल जाएंगे नहीं इनके तो marks के सासत इनके भी marks है आपके note जो डालोगे उस note के भी marks होगे इनका प्टेक्स में ध्यान रखना पेपर answer बहुत छोटा होता है लेकिन note बड़े बन जाते हैं इसको पूरे detail में explain करना है आपने note विशाल मैंने 10 year के अंदर डाले हुए हर question में आप देख सकते हो same note रहेगा मैं दिखा भी दूँगा कह रहे हैं voice नहीं आ रही है आ रही है मेरे पास तो carry forward वाला मैंने ये बताया वैसे तो carry forward एक chapter है कि जैसे कि suppose करो अभी भी ये loss बचा हुआ है अगले साल आपकी कमाई हुई डेड़ लाग की तो डेड़ लाग पर टेक्स नहीं भरोगे अगले साल पहले ये जो पुराना आपका loss है उसमें से पहले minus कर लोगे अब जैसे balance बचेगा जैसे एक चालिस माल लो तो 10 बचा ना balance 10 अजार पांसो दस बचा तो 10 अजार पांसो दस पे आपको टेक्स देना पड़ेगा balance पर difference मैंने गलत लिया हो सकता है आप देख लिजेगा वो कर दो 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 की अजा है